हे गाइस वेलकम बैक टू कोगेंड बेक वित्रश्मी तो आज हम बनाने जा रहे हैं एक डिजाइनर केक और वो भी फ्यूजन फ्लेवर में जो की है गुलाब जामून केक इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी कि किस तरीके से ये खुबसूरत सा हम हमारा केक जो डिजाइनर लोक दिया है हमने वो बना सकते हैं बहुत ही इजी ली और पॉफेक्शन के साथ तो चलिए इसे बनाना शुरू करते है तो गुलाब जामून केक के लिए सबसे प इसे हम विप करेंगे सेमी लेवल तलग इसके बाद मैंने यहां पर ले लिया दा टू टेबल स्पून विप क्रीम एक स्मॉल बावल में और मैंने इसमें डाले है कुछ थोड़े से केसर इसमें और इसे हमें 10 मिनिट्स के लिए रेस्ट करने देना है और आप 10 मिनिट्स के सब देख सकते हैं अभी कि जो इसका कलर है वो खुद पर खुद हलका सा पेल यलो हो चुका है और इसके बाद विप्ट होने के बाद हम इसमें एड़ करेंगे 1 टी स्पून इतनी इलाइची पावडर इससे जो टेस्ट है वो गुलाब जाबन फ्लेवर का बहुत ही यूज कर सकते हैं गुलाब जामून में कभी भी गुलाब जामून का एसंस ना डालते होई रबरी एसंस का कभी ट्राइग कीजिए इससे जो फ्लेवर बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है और जो हमारा केक का फ्लेवर है वह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने तो अभी यहां पर मैंने ले लिया है 1 kg का केक बोड और यहां पर हम इसे सिक्योर कर लेंगे हमारे टर्न टेबल पर एक सेलो टेप के मदद से इस तरीके से ताकि हमारे केक बोड़े वह बिल्कुल भी हीले ना और अभी यहां पर मैंने ले लिया है 6 इंचेस का दो स्पॉंज लिया है मैंने वैनिला फ्लेवर के सो अगर आप किसकी रेसिपी देखना चाहते हो तो लिंक डेस्क्रिप्शन बॉक्स में है आप जाके चेक आउट कर सकते हैं और बस हम भी इसे तीन पार्ट में एक्वली डिवाइड कर लेंगे क्योंकि हमें जो केक है हमारा वो डिजाइनर बनाना है और टॉल केक बनाना है इसके लिए मैंने यहाँ पे 6 इंचेस के टीन में मैंने दो स्पॉंज मेंने हाफ आफ केजी के बना लिये है यहाँ पे जो स्पॉंज बनाते वक्त मैंने कोई भी रबरी एसेंस उसमें एड़ नहीं किया है जो नॉर्मली वैनिला एसेंस एड़ करते हैं वो ही मैंने इसमें एड़ किया हुआ था गुलाब चामून केक बनाना है तो हमें गुलाब चामून की तो बिल्कुल जरुवत लगेगी यहाँ पे मैंने हल्दी राम ब्रैंड के गुलाब चामून ले लिये हैं आपची यह तो घर पे भी बना सकते हैं और वो गुलाब चामून भी यूज कर सकते हैं इसका जो मैंने सीरप है वो पूरी तरीकी से ड्रेन कर लिया है अच्छी तरीके से आप देख सकते हैं हैा है जो गुलाब जाम Wisconsin है वो मैंने अलग ले लिया है इसका जो सीरप है वो भी हम यूज़ करेंगे मगर इसमें हम हाफ बॉल अगर हम शुगर ले रहे है से सिरप तो हम इसमें हाव बॉल इतना पाने एड़ करेंगे अधर्वाइस यह ओवर स्विट हो जाएगा हमारा केक तो यह बैलेंस हो जाने के बाद जो हमारे गुलाब चामून है इसे मैं यहाँ पे तीन पार्ट में कट कर रही हूँ इसे कभी भी large pieces में ना रखिए क्योंकि जो इसका टेस्ट है वो फिर इतना अच्छा नहीं लगेगा तो यहाँ पे मैंने 3 equal parts में मैंने cut कर लिया है तो अभी ready हो चुके हमारे जो base हमें इसमें एड़ करने है तो यहाँ पे जो first sponge का layer है वो मैंने यहाँ पे रख लिया है और अभी यहाँ पे थोड़ा सा हम पहले cream लगा लेंगे नीचे जिससे कि हमारा जो cake है वो बिल्कुल भी हिलेगा नहीं और इसके बाद हम इसे center में अच्छे से place करके हम इसे जो sugar water है इससे हम इसे अच्छे से soak कर लेंगे हमें बिल्कुल भी over soak नहीं करना है बस ही थोड़ा गिला हो जाए अच्छे से सब जगे से वो सुतना ही इसके बाद हम जो हमारा whip cream है वो add करके यहाँ पर मैं घुलाब जाबून के pieces रखते जा रही हूँ तो all over हमें अच्छे से spread कर लेना है बिल्कुल भी इसे रखने में कंजूसी नहीं करनी है कि हम गुलाब जाबून फ्लेवर बना रहे हैं तो इसे अच्छे से हमें add करना है और बस इसके बाद हम थोड़ा सा whip cream add करेंगे उपर से और फिर इसके बाद हम second layer हम करते जाएंगे इसी तरीके से इसी तरीके से सेम हमें पूरा हमारे जो जितने भी layers है उसे assemble कर लेना है यहाँ पर मैंने 5 layers किये है 1 kg cake के sponge में यहाँ पर मैंने जो हमारा first sponge था उसके मैंने 3 layers कर लिये थे और जो second sponge था उसके मैंने सिर्फ 2 layer किये थे क्योंकि tall cake के लिए 5 layer में अच्छी घसी हाइट आ जाती है अगर आप चाहिए तो 6 layers भी कर सकते है आप देख सकते हैं कि इसी तरीके से मैंने पूरा cake जो है वो assemble कर चुकी हूँ और cake की height भी आप देख सकते हैं कितनी अच्छी से आ गई है बस अभी जो हमारा last का sponge है इसे हमें crumble coat कर लेना है पहले हमें बिल्कुल भी पूरा cream लगा कि एक साथ ही नहीं set करना है इसे सबसे पहले हम crumble coat finishing देंगे और इसके बाद हम इसे support देने के लिए एक dowel add करेंगे अगर आप चाहिए तो dowel plastic वाला जो रहता है वो भी add कर सकते हैं यहाँ पे मैंने wooden वाला लिया है dowels जो है वो specially tall cake में add करना बहुत ही सरूरी हता है जिसी कि जो हमारा cake है वो बिल्कुल भी अपने जगे से हिलता नहीं है secure के लिए और इसके बाद बस हमें इसे अच्छे से crumble coat कर लिएना है और इसे हम fridge में half an hour के लिए set होने के लिए रख लेंगे आप चाहिए तो इस point पे आप overnight भी इसे रख सकते है तो अभी half an hour हो चुका है और जो हमारा cake है वो मैंने fridge से बहार निकाल लिया है और अभी हम इसे white whipped cream से इसे अच्छे से हम पुरा cover कर लेंगे और अच्छे से finishing दे लेंगे तो अब ready हो चुका है हमारा cake finishing देके लेता है वहीं से लेना है कोई भी stationary shop वाला नहीं लेना है हमें इडेबल रहता है इसे हम add कर लेंगे वोड़का के साथ यहाँ पर आप lemon juice के साथ भी add कर सकते है तो अभी हमें इसे mix करने के बाद एक अच्छा सा brush लेना है जो की weight में ठीक होना चाहिए और बस अभी अपर से down की तरफ हमें strokes मालते जाने है तो यह जो मेरा जो first layer है strokes का वो हो चुका है और अभी हम इसे finishing देने के लिए अच्छे से की dark look है अच्छे से तो second layer भी मैंने इसका इसी तरीके से कर लिया है अब देख सकते हैं कि अच्छी तरीके से यह show हो रहा है और अब यहां पर मैंने लिए एक designer lace यह कोई भी shop पर अच्छे से मिल जाती है अदर्वाइस cake shop पर भी मिल जाती है यहां पर मुझे जिस तरीके से चाहिए थी उतना मैंने cut कर लिया है इसके एराउंड मैंने वन इंच इतनी cut कर ली है और बस अभी हम इसे यह cream base है इसके वैसे फटसे stick हो जाती है जस हम इसे round इसको wrap कर लेना है और बस इसके cut कर लेना है इसका measure लेके और अच्छे से हम इसे secure कर लेंगे इस तरीके से सो हमारा जो base है वो ready हो चुका है और जो हमारा look है second वो भी ready हो चुका है अभी हम इसे final touch देंगे कुछ flowers के साथ सो यहाँ पर मैंने fresh flowers यूज़ किये है सो यहाँ पर जिसके लिए मैं cake बना रही थी उसके theme के हिसाब से थोड़ा सा bluish था dress सो मैंने यहाँ पर white blue वाला flower लिया है और इसके बाद हम last maze में sprinkles एड़ कर लेंगे और एक अच्छा सा topper एड़ कर लेंगे सो रेडी हो चुका है हमारा designer cake सो आप देख सेकते हैं कितना pretty और beautiful लग रहा है हमारा जो cake है और इसका जो flavor है वो बहुत ही जादा tasty लगता है और अगर आपको detail recipe देखनी है vanilla sponge की how to whipped cream perfectly और इसके जो smooth edges किस तरह किसी किये जाते है तो ये सारे videos अल्रेडे मेरे channel पे है मैं description box में इसके link share कर रही हूँ आप please इस पे check out कर सकते है तो चलिए अगर आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो इसे please like कीजिए, share कीजिए और मेरे channel को subscribe कीजिए तो चलिए फिर मिलते हैं अगली recipe में तब तक के लिए thanks for watching